इस वीडियो में महिला अफसर पहले गुस्से में खुब बहस बाजी करती है और फिर बहस बाजी के बीच गुस्सा जब आपे से पाहर हो जाता है तो ये महिला अफसर ना आव देखती है ना ताव और हात में लिए मजदूर के फोन को गुस्से में जमीन पर पटक पर चलती बनती है ये पूरा माजरा क्या है? ये वीडियो कहां का है? और इस वीडियो के कहानी क्या है? ये सब जानने से पहले एक बार फिर ये 37 सेकंड की वीडियो को फिर से देख लीजे ये जगह है यूपी का बागपत और वीडियो में दिख रहे ये महिला अपसर है बागपत की सहायक श्रमायुक्त विनीता सिंग बताय जा रहा है कि सोशल मीडिया पर वाइरल हो रहे ये वीडियो 23 माई का है वाइरल हो रहे वीडियो में अधिकारी और इट भट्टा संचालक के बीच तीखी नोगजोग होती सुनाई देती है इस दोरान अधिकारी से संचालक कहता है कि हम वीडियो शूट करेंगे तो आप मुबाइल फोन शील लेंगे रिकॉर्डिंग डिलीट करेंगे इस पर अधिकारी कहती सुनाई देती है कि बिल्कुल करेंगे इस पर भट्टा संचालक उन्हें recording डिलीट करने पर कोड जाने की बात कहता है। महिला अधिकारी कहती हैं कि आप हमारे अधिकारी से बत्तमीजी से बात करेंगे और हम चुप रहेंगे। इस पर संचालक सवाल करता है कि हमने क्या बत्तमीजी की। इस पर महिला अधिकारी औ पता चलेगा कौन है दरसल बागपत में इट का भट्टा चलाने वाले बिट्टु कुमार का रोप है कि उन पर गलत आरोप लगाया गया कि उन्होंने भट्टे में करमचारियों को बंधक बनाया है इस बात की जांच के लिए अधिकारी आए तो उन्होंने पूरे भट्टे क निरिक्षिन कराया लेकिन अधिकारियों को बंदधक बनाये जाने की कोई सबूत नहीं मिले इसके बाद अधिकारियों ने मुझसे सिर्फार की मांग कि मैंने पंद्रह हलार रूपई दे दिये 45 हजार रूपए बाद में देने इसके बाद 16 माई को एक बर फिर अधिकारी भट्टे पर आए, हर जांच और बयान में मेरा पक्ष सही होने के बाद भी पैसे की मांग की गई। को बंधन मुक्त कराने के लिए पहुंची थी। यहां एक युवक द्वारा उनसे अभधरता की गई, जिस पर उन्होंने रामला थाने में अफ़ायर दर्ज कराई है। वही उन्होंने वीडियो वाइरल में अमर्यादित भाशा का इस्तिमाल करने का खंडन किया। उनका कहन सवाल है कि जनता के लिए काम करने वाले अतिकारियों का जनता के लिए इस तरह का रवया अपने आप में गंबीर सवाल उठाता है।